नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का अब प्रमंडल स्तर पर अभियान। आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार अभियान प्रमंडल स्तर पर भी आयोजित होगा। प्रमंडल स्तर पर मेगा परिसंपत्ति वितरण कैंप का आयोजन किया जाएगा। इस मेगा कैंप में मुख्यमंत्री hemant Soren लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों का वितरण करेंगे। बता दें, मुख्य सचिव सुखदेव सिंह इस बाबत सभी प्रमंडलीय आयुक्त को पत्र भेजकर तैयारी करने का निर्देश दिया है। इस अभियान का समापन 29 दिसंबर को रांची में आयोजित मेगा कैंप से होगा। इसी दिन सीएम hemant Soren के नेतृत्व में गठित सरकार की दूसरी वर्षगांठ भी है। इस दिन मुख्यमंत्री कई योजनाओं का उद्घाटन व शिलान्यास भी करेंगे। बता दें, दुमका में 8 दिसंबर को, पलामू में 10 दिसंबर, हजारीबाग में 11 दिसंबर, चाईबासा में 15 दिसंबर और रांची में 29 दिसंबर को मेगा कैंप होगा। आज से 46 ट्रेनें कोहरे के कारण नहीं चलेंगी। यूपी और बिहार से गुजरने वाली ट्रेनों पर कोहरे का कहर शुरू हो चुका है। बता दें, पूर्व मध्य रेलवे की ओर से कोहरे के कारण 23 जोड़ी यानी 46 ट्रेनों का परिचालन रद्द कर दिया गया है। ये ट्रेनें 1 दिसंबर 2021 से 1 मार्च 2022 तक रद्द रहेंगी। इसके अलावा 21 जोड़ी 42 ट्रेनों के परिचालन के दिनों में कमी की गई है। पूर्व मध्य रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी राजेश कुमार ने यह जानकारी दी है। मैट्रिक इंटर के पहले टर्म की परीक्षा पर संशय। मैट्रिक और इंटरमीडिएट के पहले टर्म की परीक्षा समय पर हो जाए, इसमें संशय दिख रहा है। बता दें, झारखंड एकेडमिक काउंसिल में अध्यक्ष का पद खाली रहने और उसका प्रभार किसी दूसरे को नहीं दिए जाने के कारण इसमें देरी हो सकती है। जैक अध्यक्ष के निर्देश पर ही परीक्षा की तारीख की घोषणा, प्रश्न पत्रों की छपाई से लेकर परीक्षा केंद्र का निर्माण तक किया जाता है, लेकिन मैट्रिक इंटरमीडिएट की परीक्षा को लेकर अब तक यह कार्रवाई पूरी नहीं हो सकी है। ओमिक्रोन के खतरे के बीच केंद्र ने 31 दिसंबर तक बढ़ाई गाइडलाइंस। कोरोना वायरस के दक्षिण अफ्रीकी वेरिएंट ओमिक्रोन को देखते हुए केंद्र सरकार ने देशव्यापी कोविड 19 रोकथाम गाइडलाइन को 31 दिसंबर तक के बढ़ा दिया है। इसके साथ साथ केंद्र सरकार ने राज्यों से सतर्क रहने को भी कहा है। केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से 25 नवंबर को जारी किए गए निर्देशों का सख्ती से पालन कराने को कहा है। विभागीय अधिकारियों से शिक्षा मंत्री नाराज। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो विभागीय अधिकारियों और कर्मचारियों के कामकाज से काफ़ी नाराज हैं। विभागीय गोपनीय सूचनाओं के बाहर निकलने पर उन्होंने अधिकारियों पर नाराजगी प्रकट की है। साथ ही उन्होंने वर्षों से शिक्षा विभाग में कार्य कर रहे कई अधिकारियों के तबादले के लिए कार्मिक विभाग को पीत पत्र लिखा है। चाहे यह अधिकारी राज्य प्रशासनिक सेवा के हो या फिर राज्य सचिवालय सेवा के, बता दें, शिक्षा विभाग ने कार्मिक विभाग को भेजे पत्र में लिखा है कि विभाग में पिछले तीन वर्ष से अधिक समय से जो अधिकारी कार्यरत हैं, उन्हें शिक्षा विभाग से हटाकर दूसरे विभागों में भेजा जाए। झारखंड के एससी, एसटी पिछड़ा वर्ग के छात्र इंजीनियरिंग और मेडिकल परीक्षा की मुफ्त कर सकेंगे तैयारी। राज्य के एसटी, एससी अल्पसंख्यक और पिछड़ा वर्ग के विद्यार्थियों को इंजीनियरिंग और मेडिकल प्रवेश परीक्षा की तैयारी कराने के लिए सरकार मुफ्त आवासीय कोचिंग की सुविधा देगी। बता दें, चयनित विद्यार्थियों का नामांकन कक्षा ग्यारहवीं में रांची के विद्यालयों में कराया जाएगा। उनको ग्यारहवीं व बारहवीं के सिलेबस के अलावा जेई या एनईटी की कोचिंग कराई जाएगी। बता दें, शिक्षा विभाग के आकांक्षा कार्यक्रम की तर्ज पर कल्याण विभाग द्वारा शुरू किए जा रहे कार्यक्रम का नाम प्रेरणा रखा गया है, जो 29 नवंबर को इसे लेकर आदेश जारी किया गया। आकांक्षा कार्यक्रम के तहत कोचिंग पाने वाले 20 से 25 विद्यार्थियों का चयन हर वर्ष इंजीनियरिंग और मेडिकल कॉलेज में हो रहा है। टाटा स्टील में अब ट्रांसजेंडर भी कर सकेंगे नौकरी। टाटा स्टील कंपनी ने जमशेदपुर के दो किन्नर समेत झारखंड के कुल छह किन्नरों को अस्थायी नौकरी दी है। इसमें जमशेदपुर से अमरजीत सिंह एवं आनंदी सिंह समेत चाईबासा के फ्रांसेस सुंडी, अमित तथा रांची से निशु व आशीष शामिल हैं। इन सभी को M E M M operator के पद पर अस्थायी नियुक्ति दी गई है। बता दें, सभी किन्नरों को 1 दिसंबर 2021 को वेस्ट बोकारो डिवीजन में ज्वाइन करना है। राज्यपाल रमेश बैस ने सीएम हेमंत की चचेरी बहन को दिया आशीर्वाद। मुख्यमंत्री hemant सोरेन की बहन आशा सोरेन के शादी समारोह में शामिल होने के लिए मंगलवार को राज्यपाल रमेश बैस, मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन सहित राज्य भर के आला अधिकारी, मंत्री, विधायक, पक्ष विपक्ष के नेता व गणमान्य मुख्यमंत्री का पैतृक गांव रामगढ़ जिला के बरलंगा थाना अंतर्गत नेमरा गांव पहुंचे। बता दें, संथाली परंपरा व रीति रिवाज से शादी की रस्में हुई। देर रात बोकारो जिले के बालाडीह स्थित झोपड़ो गांव से बारात आई। मुख्यमंत्री hemant सोरेन खुद ही बारातियों का स्वागत किया। मुख्यमंत्री का पिता राज्यसभा सांसद शिबू सोरेन, भाई विधायक बसंत सोरेन, माता रूपी सोरेन व पत्नी कल्पना सोरेन ने भी सभी बारातियों का स्वागत किया। केंद्रीय विद्यालय झारखंड में अवैध नियुक्ति को लेकर जांच शुरू। केंद्रीय विश्वविद्यालय झारखंड में शिक्षक व शिक्षकेतर कर्मियों की नियुक्ति संबंधी जांच शुरू हो गई है। बता दें, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की पाँच सदस्यीय टीम जांच के लिए रांची पहुंची। टीम ने मंगलवार को चेरी मनातू स्थित सीयूजे कैंप में अधिकारियों से मिलकर जानकारी ली, साथ ही नियुक्ति से संबंधित दस्तावेज मांगा। सीयूजे में जून 2017 से अगस्त 2020 के बीच हुई नियुक्तियों में गड़बड़ी की शिकायत मिली थी। इसमें 50 शिक्षकों व बासठ शिक्षकेतर कर्मियों की नियुक्ति हुई है।
झारखंड में कोरोना के ग्यारह नए केस मिले हैं, जबकि नौ मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या निन्यानवे है। भारत में तिरासी सौ दस नए केस मिले हैं, जबकि संतानवे सौ दो मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख एक हज़ार आठ सौ तिरसठ है। रिम्स अस्थायी कोविड वार्ड में लगने लगे बेड। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन को लेकर रिम्स प्रबंधन पूरी तरह हरकत में आ गया है। बता दें, रिम्स के अस्थायी कोविड वार्ड को तैयार करने की दिशा में काम शुरू कर दी गई है। बता दें, यहाँ 100 ऑक्सीजन बेड लगाने की तैयारी है, जिसमें मंगलवार को पैंसठ बेड लगा दिए गए हैं। वहीं ऑक्सीजन सप्लाई के लिए सैकड़ों की संख्या में जंबो ऑक्सीजन सिलेंडर को स्टॉक करके रखा गया है। वार्ड की साफ सफाई शुरू कर दी गई है। बता दें कि रिम्स प्रबंधन ने सोमवार की शाम को एक महत्वपूर्ण बैठक की। इस बैठक में निर्णय लिया गया कि न्यू ट्रामा सेंटर को कोविड के मरीजों के लिए पूरी तरह से तैयार रखा जाएगा। राज्य के स्कूलों व्यावसायिक शिक्षा में सीटों की सीमा खत्म। राज्य के हाई और प्लस टू स्कूलों में व्यावसायिक पाठ्यक्रम के लिए सीटों की सीमा अब खत्म कर दी गई है। नई व्यवस्था के तहत इन स्कूलों में अब जितने छात्र छात्रा व्यावसायिक पाठ्यक्रम के किसी खास ट्रेड में पढ़ाई करना चाहते हैं, वे नामांकन ले सकेंगे। बता दें, पूर्व की व्यवस्था में इन स्कूलों में व्यावसायिक पाठ्यक्रम के एक ट्रेड में 40 छात्र छात्राओं का ही नामांकन हो सकता था, लेकिन अब इस सीमा को बढ़ा दिया गया है। अब स्कूल व्यावसायिक पाठ्यक्रम के किसी भी ट्रेड में 100 या फिर इससे ज़्यादा भी छात्र छात्राओं का नामांकन ले सकेंगे। जामताड़ा के किसान अब करेंगे मोती की खेती, प्रत्येक प्रखंड से 50 किसानों का होगा चयन। जामताड़ा के किसान अब मोती की खेती करेंगे। सुनने में भले ही यह अटपटा लगे, परंतु 16 आने सच हैं। बता दें, कृषि विभाग जामताड़ा जिले के किसानों को मोती की खेती का प्रशिक्षण देगा। इसके बाद आत्मा की देखरेख में किसान मोती की खेती करेंगे। इसको लेकर कृषि विभाग द्वारा आवश्यक तैयारी प्रारंभ कर दी गई है। प्रथम फेज में किसानों का चयन कर उन्हें प्रशिक्षण दिया जाएगा ताकि वह बेहतर ढंग से मोती की खेती कर सके। बता दें, जिला कृषि पदाधिकारी ने बताया कि प्रत्येक प्रखंड से 50 रजिस्टर्ड किसानों का चयन किया जा रहा है। साथ ही मोती की खेती करने को इच्छुक किसान को पहले रजिस्ट्रेशन कराना होगा और फिर उन्हें विभाग द्वारा प्रशिक्षण दिया जाएगा। लोहरदगा में ब्रिकेटिंग प्लांट शेड का उद्घाटन। झारखंड के लोहरदगा डीसी दिलीप कुमार टोप्पो ने किस्को प्रखंड के तिसिया गांव में ब्रिकेटिंग प्लांट शेड का उद्घाटन किया। इस शेड का निर्माण हिंडाल्को प्रबंधन इंडस्ट्रीज के सीएसआर मद के कुल साढ़े तीन लाख की राशि से डेढ़ माह में किया गया है। बता दें, इस शेड के बनने से बारिश के समय या खुले आसमान के नीचे रखे सूखे पत्तों को खराब होने से बचाना है। इस मौके पर डीसी श्री टोप्पो ने कहा कि आज से दो माह पहले तक इस जगह में काफ़ी जल जमाव हो जाता था, शेड नहीं होने की वजह से ब्रिकेटिंग निर्माण के लिए लाए गए सूखे पत्ते बारिश की वजह से गीले हो जा रहे थे, लेकिन अब शेड बन जाने से उत्पादन में वृद्धि होगी। विश्वविद्यालयों में सहायक प्राध्यापकों के 500 से अधिक रिक्त पद भरने का निर्देश। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने विश्वविद्यालयों को शिक्षकों के सभी रिक्त पद प्राथमिकता के तौर पर भरने के निर्देश दिए हैं। साथ ही इसे लेकर सभी विश्वविद्यालयों से 31 दिसंबर तक रिपोर्ट देने को कहा है। राज्य की बात करें तो यहाँ के विश्वविद्यालयों में वर्ष 2008 के बाद सहायक प्राध्यापकों की नियुक्ति नहीं हुई है। इस बीच नियुक्ति को लेकर कई प्रयास तो किए गए, लेकिन कभी नियमावली की पेच तो कभी रोस्टर क्लियरेंस नहीं होने से नियुक्ति लटकती रही है। सर्वाइकल कैंसर की जांच को लेकर महिलाओं की उमड़ी भीड़। सर्वाइकल कैंसर की स्क्रीनिंग को लेकर मंगलवार को रातू स्थित सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने मेगा महिला स्वास्थ्य शिविर और सरकारी स्त्री रोग चिकित्सकों के लिए प्रशिक्षण शिविर का उद्घाटन किया। Women's doctors wing IMA Jharkhand के अध्यक्ष डॉक्टर भरती कश्यप और स्वास्थ्य विभाग की ओर से आयोजन किया गया। बता दें, मौके पर स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि यह अभियान एक सेवा का अभियान है, लोगों को इसे लेकर जागरूक होना होगा। बता दें, उन्होंने कहा कि आज भी हर आठ मिनट में एक महिला की सिर्फ सर्वाइकल कैंसर से मौत होती है। तीन दिसंबर तक लंबित पीएम आवास कार्य पूरा करे कर्मी, गढ़वा रमकंडा बीडीओ ने दी चेतावनी। गढ़वा जिला अंतर्गत रमकंडा प्रखंड कार्यालय के सभागार में मंगलवार को रमकंडा बीडीओ पुष्कर सिंह मुंडा ने प्रधानमंत्री आवास योजना से जुड़े कर्मियों के साथ समीक्षात्मक बैठक की। इस दौरान उन्होंने प्रखंड के रक्सी, हरहे, रमकंडा, बिराजपुर, बलीगढ़, चेटे व उदयपुर पंचायत में संचालित करीब 200 प्रधानमंत्री आवास की भौतिक स्थिति की जानकारी कर्मियों से मांगी। प्लस टू में प्राचार्य की नियुक्ति के मामले में मांगा जवाब। झारखंड हाई कोर्ट के जस्टिस डॉक्टर एस एन पाठक की अदालत में प्लस टू स्कूलों में प्रभारी प्राचार्य बनाए जाने के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान राज्य सरकार की ओर से जवाब दाखिल करने के लिए समय की मांग की गई। इस पर अदालत ने सरकार को जवाब दाखिल करने का निर्देश देते हुए 16 दिसंबर की तिथि निर्धारित की है। पीएम आवास योजना में प्रथम किस्त में विलंब किसी भी स्तर पर बर्दाश्त नहीं, रांची उपायुक्त। उपायुक्त छवि रंजन द्वारा प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण में आवास पूर्णतः पर विशेष ध्यान देकर विभाग द्वारा अनुमोदित आवास मॉडल को जरूरत के अनुसार आकलन और लाभुक सहमति से ससमय पूर्ण करवाने का निर्देश दिया गया। रांची जिला में औसत से कम पूर्णता वाले प्रखंड तमाड़, बेडो, मांडर, सिल्ली, चान्हो, बुढ़मू और कांके प्रखंड को विशेष ध्यान देने के लिए कहा गया। उपायुक्त ने प्रधानमंत्री आवास योजना, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर आवास योजना की ऑनलाइन समीक्षात्मक बैठक में ये बातें कही। शिबू सोरेन का आवास हेरिटेज बिल्डिंग के रूप में होगा विकसित। झारखंड अलग राज्य और महाजनी के खिलाफ आंदोलन के अगुआ राज्यसभा सांसद और झामुमो सुप्रीमो शिबू सोरेन के मोराबादी स्थित आवास को हेरिटेज बिल्डिंग में तब्दील किया जाएगा। यह आवास काफ़ी पुराना हो गया है। इसे भवन निर्माण विभाग नए सिरे से बनाकर हेरिटेज के रूप में विकसित करेगा। बता दें, भवन निर्माण विभाग के सचिव सुनील कुमार के मुताबिक शिबू सोरेन के आंदोलनों से हर कोई वाकिफ है। अगली पीढ़ी इसके योगदान को जान सके, इसके लिए उनके आवास को हेरिटेज के रूप में विकसित करने का निर्णय लिया गया है। आवास को ऐतिहासिक इमारत के रूप में संरक्षित किया जाएगा। झारखंड आंदोलनकारियों के रूप में शिबू सोरेन को सम्मान देने की यह पहल है। झारखंड विधानसभा के नमाज कक्ष पर निर्णय में लगेगा समय। झारखंड विधानसभा में नमाज कक्ष की प्रासंगिकता पर निर्णय होने में अभी और वक्त लगेगा। इस कक्ष का नाम प्रार्थना कक्ष किया जाए या कुछ और रखा जाए, ऐसे में तमाम बिंदुओं पर रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए मानसून सत्र के दौरान 9 सितंबर को विधायक डॉक्टर इरफाज अहमद के आग्रह पर झारखंड विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो ने सात सदस्यीय सर्वदलीय समिति का गठन किया था। झारखंड में होमगार्ड व अग्निशमन विभाग में अफसरों की पोस्टिंग नहीं होने के कारण वेतन निकासी पर भी संकट है। बता दें, जिलों में आवंटन खत्म होने के बाद अफसरों की पदस्थापना नहीं होने और वेतन निकासी के लिए डीडीओ नहीं होने के कारण वेतन का भुगतान विभाग में तैनात डीएसपी, इंस्पेक्टर, कंपनी कमांडर व होमगार्ड जवानों को नहीं हो पा रहा है। गौरतलब है कि इकतीस सितंबर को डीजी होमगार्ड एमबी राव सेवानिवृत्त हो गए थे। वहीं इससे पूर्व यहां पदस्थापित डीआईजी नरेंद्र कुमार सिंह को हजारीबाग पदस्थापित किया गया था, जबकि कमांडेंट हरिलाल चौहान भी केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर चले गए थे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.